बिहार के अररिया में जन्मे subrata roy द्वारा कैसे 2000 रुपये से 1978 में एक कंपनी की शुरुआत की गई। स्कूटर से चलने वाले subrata roy इतनी बड़ी कंपनी के मालिक बन गए जिसमें निवेशकों का छियासी हज़ार करोड़ रुपए फंसा है। किस तरीके से सेबी और सहारा के बीच विवाद पैदा हुआ और चौबीस हज़ार करोड़ रुपए sahara sebi खाते में लाग करने पड़े, यानी सहारा चुका नहीं पाया और जिन्हें बहुत समय लगा। उसके बाद subrata roy को जेल तक सफ़र करनी पड़ी। subrata roy और सहारा के अर्श से फर्श फर्श तक और किस तरीके से और क्यों आपका पैसा फंसा है, इन्हीं सवालों के जवाब ढूंढते हुए आपके सामने वीडियो में पूरा मामला आप समझने की कोशिश करेंगे। आपको बता दें, चौबीस हज़ार करोड़ में से सीआरसी को सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर पाँच हज़ार करोड़ रुपए दिए गए हैं, जिसे भुगतान करना है। इसी महीने जून 2023 तक सीआरसी पोर्टल के माध्यम से डाटा वेरीफाई कर रहा है, जिसके बाद हर निवेशक का पैसा कागजात वेरीफाई करने के बाद मिलेंगे। जिस समय भी इन कागजों को वेरीफाई करने के लिए सीआरसी सहकारिता मंत्रालय का कार्यालय खुलेगा, उसकी संपूर्ण जानकारी हम आपके सामने उपलब्ध करा देंगे। पहले हम सहारा को समझने के लिए किस तरीके से आपके साथ घटना घटी, पूरे मामले को समझ। बिहार के अररिया में जन्मे मुलायम सिंह अमर सिंह यादव के कभी खासम खास रहने वाले subrata roy का जन्म 10 जून 1948 को हुआ। ये sahara india के संस्थापक हैं। 2000 की पूंजी से 1978 में इन्होंने एक कंपनी खड़ी की। बाद में कई झटकों के बाद कई बार इस कंपनी को जाने लड़खड़ाने की बातें आईं, लेकिन एक सबसे बड़ा झटका लगता है सेबी द्वारा भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड के साथ लंबी लड़ाई में निवेशकों के साथ धोखाधड़ी के मामले में सुप्रीम कोर्ट को उनकी दो कंपनियों के निवेशकों के साथ जेल में डाल दिया गया। फिर उन्हें 4 मार्च 2014 को तिहाड़ जेल से बाहर पैरोल पर भेजा गया। फिलहाल वो पैरोल पर आज यानी 15 जून 2023 है, बाहर है। उसके पास भारत ही नहीं विदेशों में चलाचल संपत्तियों का भंडार है। निवेशकों के छियासी हज़ार करोड़ रुपए सहारा में जमा है, जबकि सहारा की कुल संपत्ति दो लाख नवासी हज़ार करोड़ से अधिक है। अकेले निवेशकों की जमा राशि की उतनी संपत्ति तो केवल मुंबई के होटल की है, जिसका नाम आप बखूबी जानते होंगे, मुंबई में Ambe valley product. Sahara subrata roy का परिवार बिहार के मध्यवर्गीय परिवार था और इन्हें कई बार रियल एस्टेट से लेके अलग-अलग कंपनियों में दांव आजमाने के बाद अपनी पत्नी स्वप्ना राय के साथ मिलकर इन्होंने 2000 की राशि से 1978 में एक कंपनी खोली और उज्जवल भविष्य के साथ छात्र जीवन में भी एनसीसी का काम करने वाले subrata roy ने सरकारी तकनीकी संस्थान गोरखपुर से मैकेनिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा किया और 18 साल के रियल एस्टेट अनुभव और 32 साल के व्यापार विकास के अनुभव को मिलाकर एक कंपनी की स्थापना की, जो धीरे-धीरे 1978 से चल के 2012 तक अपने उफान पर थी। अचानक sahara sebi vivad में 2012 के मार्च में subrata roy को जेल जाना पड़ा। निवेशकों से धोखाधड़ी के मामले की बात सेबी द्वारा कही गई। सहारा सुप्रीम कोर्ट में सेबी का विवाद आज भी चल रहा है। इस बीच 2000 करोड़ रुपए की संपत्ति जो 24,000 करोड़ जमा है, उनमें से सीआर, सीआरसी को भुगतान के लिए भेजा गया है। सहारा समूह ने फार्मूला वन रेसिंग यानी एक पूरी पूरी आईपीएल की पुणे फ्रेंचाइजी को खरीद लिया था। वो एक शानदार टाउनशिप बनाना चाहती थी। हालांकि subrata roy यानी हर राजनेता चिटफंड कंपनियों का
सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर कर कर लगभग 10 करोड़ डिपॉजिटरों को अपना पैसा वापिस देने का निर्णय किया है, जिससे सहारा ग्रुप के सारे डिपॉजिटर को अपना पैसा वापिस मिलेगा।
पॉलिटिकल कनेक्शन भी होता है। subrata roy का उदय समाजवादी पार्टी के स्वर्गीय नेता मुलायम सिंह यादव और उनके संस्थापक अमर सिंह यादव के साथ घनिष्ठ पारिवारिक संबंध बताए गए हैं। जब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव थे, उस समय भी उनका सहारा शहर में आना जाना था। ठीक है, व्यावसायिक और राजनेताओं का तालमेल हमेशा बना रहता है। कम शब्दों में हम अब आना चाहते हैं कि आखिर कैसे शुरुआत हुई sahara sebi vivad की। sahara sebi vivad के कारण खाते में 24,000 करोड़ रुपए आज भी फंसे हैं। दूसरी ओर निवेशक परेशान हैं, किसी को बेटी की शादी करनी है, किसी को पढ़ाई करनी है, किसी को इलाज करना है, लेकिन इस प्रकरण में आम निवेशकों का पैसा फंसा हुआ है। याचिका सुप्रीम कोर्ट में है, सुनवाई चल रही है। इस बीच थोड़ी राहत सीआरसी को 5,000 करोड़ सौंप कर सुप्रीम कोर्ट ने दी है, उसे भी भुगतान करना है। लेकिन आज की तिथि तक सीआरसी ने किसी भी प्रकार के कागज वेरिफिकेशन की मांग सीधे नहीं की है। केवल 13 जून 2023 को बस्ती में एक डीएम कार्यालय में हेल्प डेस्क खोला गया है, जहां बताया गया है कागज मांगकर भुगतान किया जाएगा। पूरे विवाद की जड़ में अगर जाते हैं sahara sebi की, तो पता चलता है ये विवाद 2009 का है।
जब सहारा की दो कंपनियां सहारा हाउसिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड और Sahara India real estate corporation से जुड़े विवाद के बाद सहारा अपना आईपीओ लाने की पेशकश करती है। आईपीओ आते ही सहारा की पोल खुलने लगती है। जब गहनता से सेबी जांच करता है तो सहारा पर निवेशकों से चौबीस हज़ार करोड़ रुपए गलत तरीके से जुटाने के गंभीर आरोप लगते हैं, जिसका केस आज भी सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है और कई टरकों कागज वेरीफाई करने के लिए सेबी के कार्यालय में या कहें गोदाम में आज भी पड़े हैं। सेबी ने सहारा के कई अनियमितता पाई, जिनकी जांच हुई तो बड़ा मामला आपके सामने है। आप सभी का पैसा उसी में फंसा है। सहारा को निवेशकों का उनका पैसा ब्याज समेत लौटाना है, लेकिन समय से नहीं लौटा पा रहे। हालांकि गृह मंत्री अमित शाह ने बार बार कहा है कि निवेशकों का पैसा बहुत जल्द मिलेगा। खैर, गृह मंत्री के इतने शब्द और लोकसभा राज्यसभा में इतने बार सवाल उठने के बाद आज भी निवेशकों का पैसा आज 15 जून 2023 दिन गुरुवार तक नहीं मिला है। क्यों आखिर नहीं मिला है? पूरे मामले की गहनता से जांच करके निवेशकों की राशि को लौटाने की ज़रूरत है, ताकि इतने दिन से परेशान निवेशक एक बार फिर से राहत महसूस करे। ऐसी ही कंपनियों की पोल और पूरी जानकारी की वीडियो हम विशाल की रिपोर्ट पर लाते रहेंगे। आप अपना आशीर्वाद देते हुए अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें। बाकी आपकी मर्जी, हम अपना कर्म करते रहेंगे। भगवान सबका कल्याण करे। जय हिंद।